आपने पिछले कारिकाल में काफी बड़े काम किये, आर्टिकल 370 को रद किया, CAA को ले किया है, मगर ओपोजिशन लीडर्स इस कैम्पेइन में सब कह रहे हैं कि अगर वो सरकार बनाएंगे तो इन सब को जो है CAA को रिपील कर देंगे, महम तब एनरजी खास करके कह रहे हैं CAA को इंप्लिमेंट नहीं होने देंगी, इसको आप कैसे देखते हैं? क्योंकि ये उनके अधिकार खित्र का विशय ही नहीं है, अगर मोदी भी राजी का मुख्यमंत्री होता है तो नहीं कर सकता है, जो भारत सरकार के विशय है, वो भारत सरकार करेगी, जो राजय सरकार के विशय होते हो तो राजय सरकार करेगी, लेकिन जनता को मुरग बनान क्योंकि 370 हटने के बाद ये लोग समीधान की इतनी बिड़ी बाते करते हैं, बाबसाब अमवेडकर के नाम पर हमको इतनी गालिया देते हैं, हिंदुस्तान में बाबसाब अमवेडकर का समीधान पुरे देश में लागू नहीं हुआ था, जम्मू कश्मीर में 70 साल तक भार के समझा, और वहां दलीतों को पहली बार आरक्षन मिल रहा है, वालमी की समाई जो आहां रहता है, वहां पहली बार आरक्षन मिल रहा है, ये सब क्या बाते करते हैं जी, और उनकी हिम्मत है क्या, फेस कॉन्फरेंस करके बोले, कि हम 307 फिर से वापी लाएंगे, हिम्मत है झाल झाल